सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel पर। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी वेबसाइट के होम पेज के लिए किस तरह ईमेल एड्रेस कैप्चर करने का सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है मेरी वेबसाइट askblogging.com और इस वेबसाइट में मैंने लगा रखा है want to become a professional SEO expert. उसके बाद इसका डिस्क्रिप्शन है, उसके बाद enter your name, enter your email और एनरोल now. सो आप अपनी वेबसाइट में किस तरह इसको इम्प्लीमेंट करेंगे और आप इसको कैसे बिल्ड कर सकते हैं, तो यह हमारा आज का tutorial पूरा पूरा इसके ऊपर है। मैं आपको पहले एक चीज़ बता देता हूं कि इस tutorial के अंदर हमने एलिमेंटर और Elementor pro का यूज़ किया है। सो, अगर आपके पास Elementor pro है तब भी आप इस tutorial को पूरी तरह फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम होगी इस video में। और एक चीज़ और, मैंने इस video में एलिमेंटर का एक और एड ऑन आता है जिसका नाम है essential add on for Elementor, तो मैंने उसका भी यूज़ किया है। तो आपको ये तीन प्लगइन टोटल इंस्टॉल करने पड़ेंगे जिसकी हेल्प से हम अपने इस पार्ट को इम्प्लीमेंट करेंगे आज। सो, आइए एक बार देखते हैं कि ये किस तरह वर्क करता है। तो सबसे पहले इंटर your name, तो इंटर your name में मैं अपना नाम इंटर करूंगा, फिर email address and then enroll now. So it is loading, please confirm your email address. और एनरोल now पे क्लिक करने के बाद हमारा जो पेज है वो रिडायरेक्ट हो गया please confirm your email address page पर। सो, अभी देखते हैं हमारे पास कोई ईमेल आया कि नहीं आया। सो, प्रमोशंस में हमारा ईमेल आ चुका है। सो, ये हमारा ईमेल है जो यहाँ कंफर्म करने के लिए आया। अब जब मैं इसको यहाँ पे कंफर्म करूँगा, कंफर्म your application पे क्लिक करके, then हमारे ये लीड मैग्नेट ओपन हो गया है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर प्रॉमिस किया हुआ है कि अगर आप अपने ईमेल को कंफर्म करेंगे तो मैं आपको मेरी एक ई बुक है वो मैं आपको फ्री में दूंगा। सो प्रॉमिस के अकॉर्डिंग मैंने आपको अपनी ई बुक फ्री में दी जब आपने क्लिक किया कंफर्म your subscription पर। सो now यहाँ से तो ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे आते हैं मेरा कन्वर्ट किट का अकाउंट जो मैंने अपने वेबसाइट से कनेक्ट कर रखा है। सो, अभी हम यहाँ देखेंगे कि जो हमने ईमेल एड्रेस यहाँ एंटर किया है क्या वो यहाँ पे एंटर हुआ कि नहीं हुआ। सो, हमने इसको रिफ्रेश किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ईमेल एड्रेस आ चुका है W P blogger four three two one at the rate Gmail dot com और यहाँ एंट्री है कन्फर्म और डेट आप देख सकते हैं सेवनटीन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन। Now अभी हम बात करेंगे कि आप इस तरह का फॉर्म अपनी वेबसाइट में किस तरह इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम आते हैं, अब यहाँ पे एडिट विथ एलिमेंटर पे हम क्लिक करेंगे। सो, आपको यहाँ पे ये करना ही है। सो, हमारा पेज अभी लोड हो चुका है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि हम अपने जो ईमेल एड्रेस का जो सेक्शन था ये वाला, तो हम इसको किस तरह क्रिएट करेंगे वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको इनर सेक्शन, ये आपको एक विजिट दिख रहा होगा एलिमेंटर के अंदर। अगर आप बिल्कुल ही बिगनर हैं तो मैं आपको बता दूं ये सारे विजिट्स हैं जिसकी हेल्प से आप एलिमेंटर में बहुत सारे एडिटिंग कर सकते हैं। सो, अभी हम बात करते हैं कि इन विजिट्स को आप कैसे यूज़ करेंगे। सिंपली आपको इसको ड्रैग करना है और यहाँ ड्रॉप करना है, that's it. तो सबसे पहले हम इस इमेज को अपने डेमो वाले पेज पे लगाएंगे। तो उसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एडिट सेक्शन पे, उसके बाद आप आएंगे स्टाइल के अंदर।
नाउ आपको क्लिक करना है इमेजेस के ऊपर, चूज इमेज के ऊपर, then upload files, then select files, उसके बाद शो फाइल्स पे हम यहाँ क्लिक करेंगे एंड ये हमारी इमेजेस को हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। Now insert image, okay, हमारी यहाँ इमेज इंसर्ट हो चुकी है। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है want to become a professional SEO expert, तो हम इसको उठा के पूरा कॉपी कर लेंगे। एंड now यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको आना है हेडिंग के ऊपर। हेडिंग को आपको ड्रैग करना है और ड्रॉप कहाँ करना है, यहाँ पर। आपको ध्यान रहे जो ये दो सेक्शन आपको देख रहे हैं, ये वाला और ये वाला, इसके ऊपर आपको करना है, इसके अंदर नहीं करना। तो इसके ऊपर यहाँ पे आपको इस तरह करना है, आपको वहाँ जाके सिर्फ और सिर्फ ड्रॉप कर देना है। And now want to become a professional SEO expert, इसको हम यहाँ कॉपी करेंगे एंड सिंपली यहाँ पेस्ट कर देंगे इसको हम। अब हमारा टेक्स्ट जो है वो है सेंटर में, तो हम इसको करेंगे सेंटर में, ओके। एंड आप देख रहे हैं यहाँ टेक्स्ट में थोड़ा नीचे है, तो नीचे करने के लिए जो लोग टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं उनको समझ में आ रहा होगा कि मार्जिन पैडिंग क्या होता है, बट जिनको नहीं पता है सिंपली मैं जो कर रहा हूँ उसको वो फॉलो कर रहे हैं और थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप बिल्कुल ही मेरे जैसा नहीं बनाएंगे, तो आप यहाँ पे उसके साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं मार्जिन पैडिंग के साथ, जिससे कि आपको मालूम पड़ सके कि इसका क्या इफेक्ट होता है। सो मैं, आ, हम यहाँ मार्जिन करेंगे, I think thirty सही है, क्योंकि अभी हम टेक्स्ट को भी एडिट करना है हमें। सो यहाँ पे हम आते हैं, heading two is perfect. Now text color, text color में हम इसको वाइट करेंगे, ओके। एंड टाइपोग्राफी, टाइपोग्राफी में हम टाइपोग्राफी देखिए आप इसको खुद चूज कर सकते हैं जो भी आपके अकॉर्डिंग हो। मैं यहाँ पर वरदाना जो टाइपोग्राफी उसको चूज करता हूँ। अब साइज, साइज इंपॉर्टेंट है, साइज आपको चूज करना है, तो हम यहाँ पे साइज चूज करते हैं फोर्टी, ओके। उसके बाद वेट, अब वेट क्या है, जैसे नाइन हंड्रेड किया हमने तो फोर हंड्रेड किया, ये देखिए इसका जो वेट है काफ़ी पतला हो गया। अब हम इसको थोड़ा बढ़ाएंगे क्योंकि हमें इतना पतला नहीं चाहिए, तो अभी भी थोड़ा ज़्यादा हमें करना पड़ेगा, एट हंड्रेड, नाइन हंड्रेड, सो ज़्यादा इससे I think फ़र्क नहीं पड़ा कुछ, बट अभी हमें थोड़ा इसको और बड़ा करना है जिससे कि जो ये एक्सपर्ट है ये नीचे आ जाए। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको इसका साइज थोड़ा और बढ़ा देना है। हमने इसको फोर्टी थ्री कर दिया है। अब आप देख रहे हैं कि ये एस ई ओ एक्सपर्ट नीचे आ गया, बट इन दोनों के बीच का गैप ज़्यादा है, बट हमारा जो टेक्स्ट है यहाँ पे गैप कम है। तो इस गैप को बढ़ाने के लिए आपको करना ये है, सिंपली यहाँ पे फिर से क्लिक करना है, यहाँ पे आना है लाइन हाइट में। लाइन हाइट में आकर आपको I think 1.4 is perfect. तो 1.4 आपको कर देना है। अब इसको हम थोड़ा और नीचे लेके आएंगे। इसको नीचे लाने के लिए सिंपली हम एडवांस पे क्लिक करेंगे और हमारा टॉप का जो मार्जिन है उसको हम थोड़ा इंक्रीज करेंगे। So 30, I think 45 is enough. So heading करने के बाद अब देखिए जो हमारा डिस्क्रिप्शन है इसका, get our most love ten days SEO mastery full course. तो अब हम इसको यहाँ पे कॉपी करेंगे सबसे पहले, क्योंकि हम यही पूरा बना रहे हैं, तो इसको हम यहाँ पे कॉपी करेंगे। एंड then यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, जैसे कि हमने अभी जो इनर सेक्शन ऐड किया था, तो आपको यहाँ पे आके इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको डुप्लीकेट पे क्लिक करना है। देन आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके थ्री रोज हो गई। थ्री रोज होने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, इसको आपको करना है, इसकी विड्थ करना है फाइव परसेंट और सेम ऐसा यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सेम इसकी विड्थ भी आपको करना है फाइव परसेंट। ओके, अब यहाँ पे आपको आना है, एक सेकंड, यहाँ पे इसको हम डुप्लीकेट कर लेते हैं क्योंकि आगे भी हमें इसका काम पड़ेगा, तो हमको यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और डुप्लीकेट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमारे पास दो दो ये हो गया, ये एंड ये। ऊपर वाला हम यूज़ करेंगे डिस्क्रिप्शन के लिए और नीचे वाला यूज़ करेंगे हम अपने ईमेल कैप्चर फॉर्म के लिए। सो, फिलहाल हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम टेक्स्ट एडिटर को ड्रॉप कर देते हैं। नाउ हमारा जो वहाँ टेक्स्ट था उसको हमने यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपको आना है स्टाइल के अंदर, स्टाइल के अंदर आपको आना है, इसको सेंटर में करना है, सेंटर में कर दिया हमने। फिर टेक्स्ट कलर की बारी आती है, टेक्स्ट कलर हमारा वाइट में होगा। एंड टाइपोग्राफी की बात करें तो आई थिंक सही है यहाँ पर। आप अब बाकी आपको जैसे करना हो वो आप कर सकते हैं, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपकी वेबसाइट का मेन फॉन्ट क्या है या आप किस तरह का फॉन्ट रखना चाहते हैं। सो, इसको आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं टाइपोग्राफी। सो नाउ अब इसके हम कलर की बात करें तो कलर हम इसका वाइट रखेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं अगर टाइपोग्राफी हम हटा दें तो लगभग लगभग हमारा पूरा पूरा ये सेम हो चुका है। यहाँ पे हम एक काम ये कर सकते हैं कि हम इसका थोड़ा साइज़ इंक्रीज़ कर देंगे हमारी टाइपोग्राफी का। सो ओके, अब साइज़ हमारा इंक्रीज हो चुका है, इसको हम उठा के बोल्ड भी कर देंगे। अब थोड़ा सही लग रहा है ये। ओके, अब बारी आती है हमारे टेक्स्ट बॉक्स की, जो कि मेन चीज़ है। तो इसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे आप लोग? सिंपली आपको करना ये है, आपको यहाँ पे फॉर्म सर्च करना है, ठीक है। फॉर्म सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे फॉर्म नाम का विजिट दिख रहा होगा, आपको सीधे यहाँ पे इसको ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप कर देना है। That's it. अब ये काफ़ी आपको ख़राब दिख रहा है, बट हम इसको अभी एडिट करेंगे तो ये और अच्छा हमारा हो जाएगा। बट आपको यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि मैं जो यहाँ इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ वो सिर्फ एलिमेंटर और Elementor pro की हेल्प से यहाँ पे कर रहा हूँ। मे बी उसमें इसेंशियल एड ऑन वाला जो प्लगइन था वो लगे कि ना लगे, लेकिन हाँ एलिमेंटर और Elementor pro का यूज़ आपको करना ही पड़ेगा जो मैं इंप्लीमेंट कर रहा हूँ उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो इस फॉर्म का नाम हम देते हैं न्यू फॉर्म, तो I think ये परफेक्ट है। सबसे पहले इनपुट साइज हम यहाँ पे मीडियम कर लेंगे और लेबल जो है, लेबल मीन्स जैसे नेम लिखा है, ये नेम, ये ईमेल, तो इसको हम हमें रिमूव करना है, तो इसको हमने रिमूव कर दिया। ओके, अब मैसेज, मैसेज को हम रिमूव कर देंगे, मैसेज नहीं चाहिए हमें। उसके बाद आपको नेम पे क्लिक करना है, इसको रिक्वायर्ड करना है। रिक्वायर्ड करने के बाद इसका जो साइज़ है वो है 33%, तो हमें इसको यहाँ पे रखना है। ओके, अब बारी आती है ईमेल की। आपको ईमेल कितना रखना है, ईमेल भी रिक्वायर्ड है पहले से ही, तो इसको हम रखते हैं साइज़ 40%। अब देखिए ये एक ही लाइन में आ गया। उसके बाद हम आते हैं बटन पर। बटन पे क्लिक किया, बटन का साइज़ हमारा होगा मीडियम, क्योंकि हम सब मीडियम रख रहे हैं। ओके, ये चीज़ यहाँ सही है, इसको आपको करना है 25%। तो ये हमारा ये email capture form set हो गया। अब हम इसका हम कलर सेट करेंगे। आप देख रहे हैं कि इसके बैकग्राउंड में ब्लू कलर है और इसका जो बॉर्डर है वो भी थोड़ा लाइट ब्लू है और ये ऑरेंज कलर का है, इसमें एक आइकन भी लगा हुआ है। तो अब इसको हम कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए आपको सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको चेंज करता हूँ। तो यहाँ पे हम करेंगे let me in. Okay, now आपको आना है स्टाइल के अंदर। स्टाइल के अंदर यहाँ पे जो कॉलम गैप है, कॉलम गैप को आप अपने हिसाब से यहाँ सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको 8 and rows gap, rows gap क्या होता है, जैसे कि आपने अपना जो वेबसाइट है वो फ़ोन में खोला तो इसके बीच और इसके बीच का गैप क्या होगा, तो वो रोज़ गैप होता है। तो यहाँ पे हम इसको 7 कर देंगे। All right, now come to desktop mode. अब हम यहाँ पे फील्ड पे आएंगे। फील्ड पे आने के बाद जो हमारी बॉर्डर विड्थ होगी उसको हम थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, I think 2 is enough. और जो उसका कलर होगा वो हम यहाँ पे रेड रख देते हैं। यहाँ पे जैसे ये ब्लू है तो हम चलिए ब्लू ही रखते हैं इसको हम। तो ब्लू रखने के लिए हमने यहाँ पे क्लिक किया और ये हमारा कलर ब्लू हो गया यहाँ पर। ओके, अब बॉर्डर रेडियस, रेडियस क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पे रेडियस बिल्कुल ही, तो रेडियस आप देख रहे हैं जितना मैं इसको इंक्रीज कर रहा हूँ ये उतना ही ये सर्किल में हुआ जा रहा है, तो इसको रेडियस बोलते हैं। तो रेडियस हम यहाँ पर फिलहाल 3 करेंगे, जिससे कि बिल्कुल हल्का सा इफेक्ट रहे, ज़्यादा नहीं। ओके, उसके बाद हम आते हैं बटन्स पर। बटन्स में हम इसकी सेटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो क्या है, जिसको हम ऑरेंज करते हैं बैकग्राउंड कलर को।
तो हमारा ये कलर थोड़ा let me इन, तो हमारा ये ऑरेंज कलर हो गया है। टेक्स्ट कलर हमारा सेम है और प्रीवियस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। फिर आपको हॉवर में आना है। हॉवर में अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ और कलर आए तो वह आ, तो आप यहाँ हॉवर से उसको कर सकते हैं। सो हमारे केस में हम इसको थोड़ा सा कर कर देते हैं। सो अभी आप देख रहे हैं थोड़ा इसको लाइट करते हैं और थोड़ा लाइट करते हैं इसको। अभी थोड़ा सही लग रहा है तो इसको हम यहीं पे छोड़ देते हैं। सो, अभी हमारा जो ये बटन है इसकी टाइपोग्राफी हमें कुछ चेंज करनी है, तो उसके लिए आपको बटन्स के अंदर ही टाइपोग्राफी का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ साइज़ इंक्रीज़ करना है जिससे कि थोड़ा और अच्छा लगे। ये ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करना है आपको, नहीं तो आपके फॉर्म की सेटिंग ख़राब कर देगा ये। और यहाँ पे हम इसको, इसका वेट नहीं, हम इस फॉन्ट को ही चेंज कर लेंगे। फॉन्ट को चेंज करेंगे हम वरदाना से देखते हैं, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है ये। एरियल चेक करते हैं तो ये थोड़ा सही लग रहा है, इसको हम थोड़ा बड़ा कर लेंगे। एंड वेट में इसको हम अगर बोल्ड कर दें तो I think ख़राब लग रहा है। इसको हम seven hundred, seven hundred is good, perfect. Size हम थोड़ा और डिक्रीज कर लेंगे। ट्रांसफॉर्म में हम इसको अपर केस कर लेंगे एंड इसको हम इसका साइज थोड़ा और डिक्रीज करते हैं। ओके, सत्रह नौ। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर है ब्लू कलर का, तो इसको कैसे आप ऐड करेंगे? आपको सिंपली आना है एडवांस में। एडवांस के अंदर आपको आकर आना है बैकग्राउंड में। बैकग्राउंड के अंदर आप, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है ब्लू कलर, तो यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं एंड then जो भी आप कलर यहाँ चूज़ करेंगे वो कलर यहाँ आ जाएगा। कलर यहाँ आ गया हमारा। सो, अभी आप देख रहे हैं फॉर्म पूरा हमारा रेडी है, बट ये फॉर्म हमारा पूरा मिडिल में है, वो चाहे वर्टिकल हो वो चाहे हॉरिजेंटल हो, बट यहाँ पे हमारा फॉर्म मिडिल में नहीं है। सो, इसको करने के लिए इस फॉर्म के एडिटिंग में ही जाएंगे, इस एडवांस पे क्लिक करेंगे, then आपको आना है पैडिंग के अंदर। पैडिंग के अंदर आपको यहाँ पे एंटर करना है, यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करते हैं, one two three four five six seven, okay seven के अंदर नौ। अब आप देख रहे हैं हमारा फॉर्म ये पूरा क्रिएट हो चुका है। जैसे यहाँ पर ये हमारा फॉर्म है वैसे ही हम इसको क्रिएट कर चुके हैं।
सो फ्रेंड्स, फॉर्म क्रिएट करने के बाद यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्टेप आता है, वो है कि आपका जो यूजर है वो जब फॉर्म में डिटेल अपनी इंटर करेगा तो उसके बाद क्या होगा। सो, उसके बाद के लिए आपको करना ये है, आपको अपने फॉर्म पर आना है। फॉर्म पर आने के बाद आपको क्लिक करना है एक्शन आफ्टर सबमिट।
अब यहाँ पर हमारे केस में हम कन्वर्ट किट का यूज़ कर रहे हैं, बट आप आपके केस में Mailchimp, Drip, Active Campaign, Get Response और ऐसे बहुत से ईमेल सर्विसेज हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हैं। बट कन्वर्ट किट का यूज़ मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि ये अप टू वन थाउजेंड सब्सक्राइबर हमें फ्री में देता है, यानी हम एक हज़ार सब्सक्राइबर को फ्री में स्टोर कर सकते हैं इनके डेटाबेस में, और वहाँ से हम बहुत सारे ईमेल्स उनको एक लिमिट के साथ सेंड कर सकते हैं। सो, अगर आप कन्वर्ट किट पर साइन अप करना चाहते हैं या उस पर अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से साइन अप कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। आपको यहाँ पे एक रुपये भी नहीं देना है इसका। सो, अभी हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कन्वर्ट किट। आपके केस में अगर आप जो भी यूज़ कर रहे हो उसको आप सेलेक्ट करेंगे कन्वर्ट किट। ओके, आप देख रहे हैं यहाँ पे कन्वर्ट किट का ऑप्शन आ गया। तो ये set your ConvertKit API key in the integration setting. Integration setting में हमें कन्वर्ट किट की एपीआई को एंटर करना है। तो एपीआई की को एंटर करने के लिए आपको आना है डैशबोर्ड के अंदर, देन आपको क्लिक करना है एलिमेंटर सेटिंग्स। आपको एलिमेंटर सेटिंग्स के अंदर आना है। देन सो सेटिंग में आने के बाद आपको क्लिक करना है इंटीग्रेशन पर। इंटीग्रेशन में क्लिक करने के बाद आपको ढूंढना है कन्वर्ट किट। जैसे कि अगर आप मेलचिम्प ढूंढ रहे हैं तो आप मेलचिम्प में अपनी एपीआई की इंटर करेंगे, ड्रिप है तो ड्रिप में, और फिलहाल हम आते हैं कन्वर्ट किट पर। तो आपको यहाँ पे अपनी एपीआई की इंटर करनी है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे एपीआई की दिख रहा है, तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करके इसको न्यू टैब में ओपन करना है। देन अगर आपका अकाउंट लॉगिन होगा तो डायरेक्टली आपको ये एपीआई की आपको शो कर देगा। अगर लॉगिन नहीं है तो आप सबसे पहले लॉगिन करेंगे, उसके बाद ये इस पेज पे अपने आप आ जाएगा। देन ये है हमारी एपीआई की, इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे एंड देन वापस हम इसको यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे। देन वैलिडेट एपीआई की पे आपको सेलेक्ट करना है और हमारी एपीआई की अब यहाँ पे वैलिडेट हो चुकी है। आपको फिर सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। सेव चेंजेस पे क्लिक करने के बाद जब यहाँ पे चेंजेस सेव हो जाएं देन आपको वापस आना है अपने एलिमेंटर वाले पेज पर। यहाँ पे आपको इसको रिफ्रेश करना है, जिससे कि वहाँ पे हमने जो एपीआई की इंटर की है उसका डेटा यहाँ इस पेज पर भी अपडेट हो जाए। तो वापस हम आएंगे, फॉर्म को एडिट करेंगे। फॉर्म को एडिट करने के बाद हम आएंगे कन्वर्ट किट के अंदर। कन्वर्ट किट में आने के बाद अब यहाँ पे लिख रहा है you are using ConvertKit API key set in the integration setting, यानी हमने जो एपीआई की इंटर की थी वो यहाँ पे पूरी तरह अपडेट हो चुकी है। नाउ आपको यहाँ पे फॉर्म सेलेक्ट करना है। फॉर्म में सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर फ्री ईमेल ई बुक और यूनियन लैंडिंग पेज, ये दो फॉर्म मैंने क्रिएट किए थे, तो हम यहाँ पे फ्री ईमेल ई बुक पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दिखा रहा है फील्ड मैपिंग, यानी ईमेल और फर्स्ट नेम, यानी ये हमारा फर्स्ट नेम है और ये हमारा ईमेल है। तो कन्वर्ट किट में जो हमने क्रिएट किया है तो वहाँ पे कौन सी डिटेल जानी चाहिए, तो ईमेल के अंदर हमारा ईमेल जाना चाहिए और नेम के अंदर हमारा नेम जाना चाहिए। ऑल राइट, यहाँ पे तो मैंने इसको कर दिया है, बट अगर आप चाहते हैं कि कन्वर्ट किट को कैसे यूज़ करते हैं या कन्वर्ट किट में कैसे एक फॉर्म क्रिएट करते हैं और कन्वर्ट किट में अपना डेटा कैसे स्टोर करते हैं, अगर आप चाहते हैं मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट करिए। आपके कमेंट करने के बाद मैं देखूंगा कितने लोग इस वीडियो को चाहते हैं, तो मैं कन्वर्ट किट के ऊपर पूरी एक वीडियो लेकर आऊँगा जिससे कि आप ईजिली एलिमेंटर और कन्वर्ट किट को आपस में कनेक्ट कर सकें। तो कम टू आवर वीडियो.
उसके बाद टैक्स है, टैक्स को हम यहाँ पे ऐसे ही स्किप कर देंगे क्योंकि आप एक बिगनर हैं इसलिए हम ज़्यादा इसको कॉम्प्लेक्स नहीं बनाएंगे। तो हमारा जो ये फॉर्म है वो फ़िलहाल अभी ConvertKit से कनेक्ट हो चुका है, यानी यहाँ पर जो भी हमारा यूज़र अपना नेम और ईमेल इंटर करेगा उसको इंटर करने के बाद जो यूज़र की डिटेल्स है वो ऑटोमेटिकली ConvertKit के डेटा में स्टोर हो जाएगी। Now come to our next part.
उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इमेज लगी हुई है, तो इस इमेज को आप कैसे लगाएंगे, तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है एंड इमेज, आपको इमेज को ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप करना है कि हमारी इमेज यहाँ ड्रॉप हो चुकी है। सो फिलहाल ये साइज़ काफ़ी बड़ा है, यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे, देन हमारी ये इमेज यहाँ पर ये पहले से ही हमने डाउनलोड करके रखी हुई है। सो हमारी इमेज भी यहाँ अपलोड हो चुकी है, इसको हम इंसर्ट मीडिया करेंगे। देन अब यहाँ पे जो इसका साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है, तो इसको हम साइज़ को छोटा करेंगे। तो साइज़ को छोटा करने के लिए सिंपली आप स्टाइल पे क्लिक करिए और इसके विद, इसके जो विद है उसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। सो हम यहाँ पे इसकी विद को 65, I think 65 is enough. So अभी आप देख रहे हैं हमारा जो ये वेबसाइट का जो मेन फॉर्म है ईमेल कैप्चर करने वाला, वो सेम हम अपनी वेबसाइट पे इस तरह का बना चुके हैं।
सो एक बार हम अपने इस फॉर्म को मोबाइल एंड टैबलेट व्यू भी ले लेते हैं, जिससे कि हम 100% श्योर रहें कि हमारे ये फॉर्म फुली रिस्पॉन्सिव है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको वापस यहाँ पर आना है। आपको जो डेस्कटॉप का आइकन दिख रहा है जो कि रिस्पॉन्सिव मोड वाला आइकन है, तो आपको इस पर क्लिक करके आपको क्लिक करना है टैबलेट के ऊपर। सो ये हमारा टैबलेट व्यू जो कि पूरा सही है। फिर हम आते हैं मोबाइल व्यू के ऊपर, इस पर हम क्लिक करेंगे। देन मोबाइल व्यू हमारा यहाँ थोड़ा, यहाँ पे फॉन्ट बड़ा है, इस पर भी फॉन्ट बड़ा है एंड यहाँ पर भी ये इसकी सेटिंग थोड़ी ख़राब है, तो इसको हम ठीक करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो मेन हेडिंग है उसके एडिट सेक्शन में आना है और देन आपको स्टाइल के अंदर आना है, फिर आपको टाइपोग्राफी पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे इसका जो फॉन्ट साइज है वो डिसाइड करना है। फॉन्ट साइज हम यहाँ डिसाइड करेंगे, आई थिंक ये 28 फॉन्ट साइज इसके लिए परफेक्ट है। देन आपको जो हमारा डिस्क्रिप्शन वाला फॉन्ट है वहाँ पे उसको एडिट करना है। देन आपको फिर से स्टाइल के अंदर आना है और एडिट टाइपोग्राफी पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे भी हम इसका फॉन्ट चेंज करेंगे। यहाँ पर अब आप देख रहे हैं हमारा इसका भी फॉन्ट चेंज हो चुका है जो कि 17 है। नाउ अब अब यहाँ पे इसकी सेटिंग देख रहे हैं, पूरी सेटिंग इसकी ख़राब है, तो उसको हम वापस फॉर्म पे एडिट करेंगे। देन आएंगे हम एडवांस टैब के अंदर, देन पैडिंग, पैडिंग हम यहाँ इसको I think six, six is enough. तो हमारा ये फॉर्म सही हो चुका है। अब यहाँ हमारी जो इमेज है वो कुछ ज़्यादा ही छोटी है, सो हम इस इमेज को यहाँ पे 100% कर देंगे जिससे कि हमारी इमेज यहाँ पे ठीक से लग जाए। ना हमारा अब ये फॉर्म मोबाइल व्यू के हिसाब से भी पूरा ठीक हो चुका है। आपको यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूं कि आपने जो यहाँ मोबाइल प्रीव्यू में जो आपने सेटिंग की है, जैसे कि हमने पैडिंग चेंज की है, हमने फॉन्ट साइज चेंज किया, तो ये सिर्फ मोबाइल के लिए ही रहेगा, यानी डेस्कटॉप पे इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, टैबलेट पे इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये इफेक्ट खाली मोबाइल व्यू पे पड़ेगा।
सो, इसी तरह आप हमारे इस tutorial को फॉलो करके अपनी वेबसाइट के लिए इस तरह का फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ हमारा ये आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो में कुछ रह गया है जो आप कहना चाहते हैं, या आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं, या आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है इस तरह का एडिटिंग करने में, या आप एक्स्ट्रा कोई हेल्प चाहते हैं मुझसे, तो आप नीचे प्लीज़ कमेंट करिए। मैं आपके एक एक कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसको मैं सॉल्व कर लूँ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching us.